नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme C eleven versus Samsung Galaxy M zero two का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Realme C eleven में छह पॉइंट चार सात इंच जबकि Samsung Galaxy M zero two में छह पॉइंट चार छह इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो पॉइंट नौ नौ इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही ज़ीरो पॉइंट तीन छह इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Realme C eleven में एक सौ छियानवे ग्राम्स जबकि Samsung Galaxy M zero two में दो सौ छह ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Realme C eleven से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Realme C eleven में I P S L C D जबकि Samsung Galaxy M zero two में T F T L C D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Realme C eleven में छह पॉइंट पाँच दो इंचेस जबकि Samsung Galaxy M zero two में छह पॉइंट पाँच इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही seven hundred twenty by sixteen hundred मिलता है। Screen to body ratio Realme C eleven में बयासी दशमलव दो पाँच प्रतिशत जबकि Samsung Galaxy M zero two में इक्यासी दशमलव नौ पाँच प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Realme C eleven में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि Samsung Galaxy M zero two में दो सौ सत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Realme C eleven में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Samsung Galaxy M zero two की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Realme C eleven में नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Samsung Galaxy M zero two की बात करें तो उसमें आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Realme C eleven में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Samsung Galaxy M zero two में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Realme C eleven में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य जबकि Samsung Galaxy M zero two में पावर जी ई आठ एक शून्य शून्य मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Realme C eleven में MediaTek Helio G thirty five और Samsung Galaxy M zero two में MediaTek M T छह सात तीन नौ मिलता है। बात करें रैम की तो Realme C eleven में दो गीगाबाइट की रैम मिलती है जबकि Samsung Galaxy M zero two में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें दो गीगाबाइट तीन गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Realme C eleven में बत्तीस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है जबकि Samsung Galaxy M zero two में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें बत्तीस गीगाबाइट बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Realme C eleven में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स जबकि Samsung Galaxy M zero two में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we ten cute देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Realme C eleven में दो कलर्स जबकि Samsung Galaxy M zero two में चार कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Realme C eleven में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि दो गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Samsung Galaxy M zero two की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि दो गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस, तीन गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Realme C eleven में आठ फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy M zero two की तो उसमें दो फ़ायदे और शून्य नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Samsung Galaxy M zero two आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M zero one का है जो कि पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। दूसरा Xiaomi Redmi nine Prime है जो कि बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा Gionee Max है जो कि पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nokia three point four है जो कि दस हज़ार नौ सौ पचास रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।